हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, वीडियो के लिंक दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। दोस्तों ऐसे अमेजिंग अजीब गरीब ऐसे क्वेश्चन लाया हूं जो आप देखते ही आप कहेंगे क्या सवाल जवाब हैं। तो सवाल बनता है, ये कथन किसका है? ऐसा जियो जैसे कि तुम कल मरने वाले हो, ऐसा सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो। ये कथन किस महापुरुष का है? तो इसके लिए चार ऑप्शन होंगे आपके लिए। Option A Narendra Modi, option B Mahatma Gandhi, option C Lala Lajpat Rai और ऑप्शन डी लाल बहादुर शास्त्री। तो दोस्तों इसमें सही ऑप्शन होगा बी ऑप्शन महात्मा गांधी। महात्मा गांधी का ये कथन है जिसमें महात्मा गांधी ने कहा था कि ऐसे जियो जैसे कि तुम कल मरने वाले हो, ऐसा सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो। यह कथन महात्मा गांधी जी ने दिया था। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन रहेगा आपके लिए 15 अगस्त, बी ऑप्शन 20 मई, सी ऑप्शन 2 अक्टूबर, डी ऑप्शन 17 सितंबर। सही जवाब रहेगा सी ऑप्शन 2 अक्टूबर। अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन महात्मा गांधी का जन्मदिन है। गांधी जी द्वारा उन्टो this last को गुजराती में अनुवाद कर इस शीर्षक का क्या नाम दिया गया था? इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मानवतावाद, बी ऑप्शन त्याग, सी ऑप्शन समर्पण और डी ऑप्शन है आपके लिए सर्वोदय। सही जवाब रहेगा सर्वोदय। गांधी जी द्वारा unto this last unto this last को गुजराती में अनुवाद कर इसका शीर्षक सर्वोदय कर दिया गया था। अगला सवाल है, महात्मा गांधी का जन्म स्थल क्या है? A Porbandar, B Pune, C Gandhinagar, D Ahmedabad. सही जवाब रहेगा ए ऑप्शन पोरबंदर। महात्मा गांधी का जन्म स्थान पोरबंदर गुजरात है।
अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा नारा गांधी जी द्वारा दिया गया था? ए ऑप्शन अहिंसा परमो धर्म, बी ऑप्शन करो या मरो, सी ऑप्शन तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, और डी ऑप्शन स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इसमें दोस्तों बी ऑप्शन सही होगा, करो और मरो का नारा महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। अगला सवाल है, दांडी मार्च महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों द्वारा किस साल शुरू किया गया था? इसके लिए चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए 1920, ऑप्शन बी 1930, ऑप्शन सी 1932, ऑप्शन डी 1935। सही ऑप्शन रहेगा ऑप्शन बी 1930। दांडी मार्च महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों द्वारा 1930 में शुरू किया गया था। अगला सवाल है, दांडी मार्च यात्रा साबरमती आश्रम में से दांडी तक कितने दिनों में समाप्त किया गया था? इसके लिए चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए 25, ऑप्शन बी 24, ऑप्शन सी 20, ऑप्शन डी 17। सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी 24। दांडी मार्च यात्रा साबरमती आश्रम से दांडी तक 24 दिनों में समाप्त की गई थी। अगला सवाल है, साबरमती आश्रम किस राज्य में स्थित है? ए ऑप्शन होगा महाराष्ट्र, बी ऑप्शन होगा गुजरात, सी ऑप्शन होगा राजस्थान, डी ऑप्शन होगा पंजाब। सही जवाब आपके लिए रहेगा बी ऑप्शन गुजरात। साबरमती आश्रम गुजरात में स्थित है। अगला सवाल है, महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई निम्नलिखित कौन सी पुस्तक है? ए और क्या इसके लिए चार ऑप्शन हैं। A option Hind Swaraj, B option Satyagraha, C option सत्य के लिए मेरे प्रयोगों की कहानी, डी ऑप्शन उपरोक्त में से यह सभी सही जवाब रहेगा। उपरोक्त की सभी पुस्तकें महात्मा गांधी की हैं। हिंद स्वराज महात्मा गांधी ने लिखी, सत्याग्रह पुस्तक महात्मा गांधी ने लिखी, सत्य के साथ मेरे प्रयोगों की कहानी भी पुस्तक महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई थी। आज का अंतिम सवाल, महात्मा गांधी द्वारा स्वतंत्रता के लिए पहला आंदोलन कौन सा था?
सही जवाब आपके लिए क्या होगा? इसमें चार ऑप्शन हैं। Option A Kheda Satyagraha, option B Dandi march, option C नमक आंदोलन, ऑप्शन डी चंपारण सत्याग्रह। सही जवाब रहेगा डी ऑप्शन चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा स्वतंत्रता के लिए पहला आंदोलन था। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं, साथ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक, वीडियो के लिंक को दोस्तों के साथ जरूर करें शेयर।